तनाव प्रबंदन का ये सूत्र जीवन भर हमें प्रेरित करेगा प्रधान मंत्री जी, राक्समंद राज्यस्थान के चात्र धीरज सुथार जो कि गवर्वर्मेंट सीनियस के एंड्री स्कूल कुंदवा में पढ़ते हैं हमारे बीच इस हॉल में मुझूद हैं और आपसे प्रशन पूछना चाहते हैं धीरज, क्रिपया अपना प्रशन पूछिए नमस्ते महारनिया, प्रधान मंत्री जी मैं धीरज सुथार मैं राज के उच्छ माजमिक विद्याले कुंदवा, राजसमन, राजस्तान से हूँ मैं बारविक अक्षा मैं अजयन रत हूँ मेरा प्रस्थ यह है कि वियायाम मेरा प्रस्थ यह है कि वियायाम के साथ साथ पड़ई को कैसे मैनेज करें क्योंकि सारे लिक स्वास्त भी उतना ही जरूरी है जितना की मानसिक स्वास्ते क्रिपिया मार्क दसन करें धन्यवाद साथ आपका शरीद देखकर के लगता है मुझे आपने सही समाल पूछा है और आपकी यह चिंता भी सही होगी धन्यवाद धिरज अपनी सांस्कृतिक परंपरा और बरफीली चोटियों पर तैनात सीना के जाबाजों के शौरे के लिए विख्यात उत्तर भारत के प्रमुख केंद्र शासित प्रदेश लद्दाक के पी-एम श्री केंद्रिये विद्याले कारगिल की छात्रा नजमा खातून हमसे ऑनलाइन माध्यम से जुड रही है और प्रदान मंत्री जी आपसे प्रश्न पूछना चाहती है नजमा कृपया अपना प्रश्न पूछिए प्रदान मंत्री जी नमस्कार मेरा नाम नजमा खातून है मैं पी-एम श्री केंद्रिये विद्याले तारगिल नदाक में पत्ती हूँ मैं कक्षा दस्वी की छात्र हूँ मेरा आपसे प्रशन यह है के परिक्षा की तयारी और स्वस्थ जीवेंचेली बनाई रखने के बीच संतुलन कैसे बना सकते है धन्यवाद शुक्रिया नजमा पुर्वोत्तर भारत के रत्न जंजातिय बहुल राज अरुनाचल प्रदेश के नहार लोगुन गवर्मेंट हायर्स केंडरी स्कूल से एक शिक्षिका टोबी लामी जी इस सभागार में अपस्तित है और प्रधान मंत्री जी से प्रशन पूछना चाहती है नमस्कार मानिय प्रधान मंत्री जी मेरा नाम तोबी लोमी है मैं एक शिक्षिका हूँ मैं गवर्मेंट हैर्चिंडी स्कूल नहार लगन अरुनाचल प्रदेश से आई हूँ मेरा प्रश्ण है विद्यारती खेल कूद देहीं बलकी पढ़ाई में मोख्यी रूप से क्या और कैसे ध्यान केंड़ित कर सकते हैं प्रदान मंत्री जी धीरज नजमा और तूबी जी पढ़ाई और हेल्दी लाइफ में सामन जस से कैसे स्थापित करें इस विशय पर आपका मार्क दर्शन चाहते हैं आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स मोबाईल फोन का उप्योग करते होंगे और कुछ लोग होंगे साहद उनको घंटों तक मोबाईल फोन की आदत भिख हो गई होगी लेकिन क्या कभी ऐसा विचार आया मन में कि नहीं नहीं मैं रिचार्जिंग में फोन रखूंगा तो मेरा मोबाईल का उप्योग कम हो जाएगा इसलिए रिचार्जिंग करूंगा अगर रिचार्जिंग नहीं करूंगा तो मुबाइल काम करेगा क्या करेगा क्या तो मुबाइल जैसी चीज जो रोज मरा देखते है उसको भी चार्जिंग करना पड़ता है नहीं करना पड़ता है अरे जवाब तो दीजिए रिचार्ज करना पड़ता है नहीं करना पड़त तो यह बोड़ी को करना चाहिए नहीं कर रहा से यह सोचों में चार्धिंग इसा'! शरीर का भी चार्दिंग ये शरीर की रिक्वार्मेंट है, आप ऐसा सोजो कि नहीं पढ़ना आए तो बागी सब बन, ऐसा कभी नहीं हो सकता है, जीवन ऐसे नहीं जी सकते हैं, और इसलिए जीवन को थोड़ा संतुलित बनाना पड़ता है, कुछ लोग होते हैं, खेलते ही रहते हैं, वो भी एक संकट होता है, लेकिन जब आपको एक्जाम देनी हो कि लोग की लाइफ जीवन में, इन चीजों का अपना महत्वा है, इसको टाल नहीं सकते हैं, लेकिन अगर हम स्वस्थ ही नहीं रहेंगे, अगर हम अपने शरीर में व स्वस्थ मन के लिए भी बहुत जरूरी है, अब स्वस्थ हैरी का मतलब यह तो नहीं है, कि आपको पहलवानी करनी है, यह आवशक नहीं है, लेकिन जीवन में कुछ नियमित्ता होती है, अब आप कभी सोचिए, कितना समय है, जिसमें आप खूले आसमान के नीचे, सनलाइ सनलाइट में बिताय हो, अगर आप चलो पढ़ना भी है, तो किताब लेकर के सनलाइट में बेठन हो, भई थोड़ी देर, कभी-कभी बॉड़ी को रिचार्ज करने में सनलाइट भी बहुत जरूरी होता है, क्या कभी कोशिश की? नियम से, कि मैं दिन में कैसे भी करके इतना तो मोका निकाल दू ताकि मुझे सनलाइट के साथ नाता रहे, उसी प्रकार से कितना ही पढ़ना क्यों न हो, लेकिन निंद को कभी भी कम मता की है, जब अपनी मम्मी हमको कहती है कि सो जाओ, सो जाओ, तो उसको उसका इंटरफिरंस मत मानिये, ज्यादा तर स्टूडन का इगो इतना हट हो जाता है कि तुम कौन होती हो, सो जाओ, और मुझे कल एक्जान देनी है, मैं सोँगा, नहीं सोँगा, तुम्हे क्या लेना, ऐसा क कि निंद के विशे में भी, अगर एक बार रील पर चड़ गए है, एक के बाद एक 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 बाद एक रील देखते ही गए, छुपाना चाहते हो ना, कितना समय बीद गया पता नहीं, कितनी निंद खराब हो गए पता नहीं, क्या निकानला, पहला रील देखा था, याद करो ज़रा, याद भी नहीं है, ऐसे ही देख रहे हैं, ऐसे हम निंद को बहुत कमागते हैं, आज आधुनिक हेल्थ साइंस जो है, वो निंद को बहुत तबज्जु देता है आप आवशक निंद लेते हैं कि नहीं लेते हैं वो आपके स्वास्त पर बहुत बड़ा महत्वपुन है आपको उस पर ध्यान के इंदित करना चाहिए इसका मठले भी भी नहीं कि बाद अग्जाम तो आती रहेगी मोदी जी को मिलाता उसने कहा है सो जाओ अभी यहाँ आर्टिस्टिक बाड़ मना और गर में गुश्ते ही लिखो सो जाओ मम्मी पपा को दिखा दो सो जाओ ऐसा तो नहीं करी नहीं है कम नीन स्वास्त के लिए अनूचित है कुछ अफ़ाब लोग होते हैं जिनको उन्होंने अपने एक ऐसे स्टेज पर बाड़ी को ले गए हैं उनको शाओ उससे बाहर होंगे सामान निम्यानवी के जीवन के लिए अनूचित है आप कोशिश किजिए कि आपकी रिक्वार्ब जितनी भी निम्यानवी आप पूरी लेते और ये भी देखिए कि साउंड स्लिप है कि नहीं बहुत गहरी निम्यानवी चाहिए आप हैरान हो जाएंगे जो टीचर बैटे नो बड़ी आयू के टीचर ये सुनकर के जुरूर चौंक जाएंगे आज भी मैं इतना सारा मेरे पास काम है आप लोगों जितना नहीं है लेकिन 365 दिन 365 दिन कोई अपवाद नहीं अगर मैं विस्तर पे लेता नहीं कि 30 सेकंड मैं deep sleep की तरफ नहीं चला गयता होता नहीं 30 सेकंड लगता है मुझे आप मैंसे बहुत छोटी आयूके भी होंगे कभी इदर कभी उदर कभी उदर कभी उदर फिन निन आई तो आई क्यों मेरा बाकी जो जागरत वस्ता का समय है उसमें बहुत जागरत रहता हूँ और आप जिस उमर में है उस उमर में जिन चीजों की जरुत है वो आपके आहार में है की नहीं है एक चीज पसंद है बस खाते रहते हो पेड भर जाता है कभी मन भर जाता है लेकिन सरीर की आवशक्ता है पूरी नहीं करता है 10-12 का एक कालखंड ऐसा है जब आपके पास एक्जाम का बातावरन है तो एक पार ताय कीजिए कि मेरे सरीर को जितनी रिक्वार्मेंट है उनमें लेता हूँ माबाप भी बच्चे को ऐसा न करें ने ने हाद तो हलवा बनाये ज़रा ज्यादा खा ले कभी माबाप को भी लगता है कि quantity ज़्यादा खिला दी तो बच्चास खुश है जी नहीं उसके सदी और इसके लिए कोई अमीरी गरीबी के मुद्दा नहीं है जो उप्लब के चीज़े होती है उसी में से मिल जाता आए जी उसमें सारी चीज़े रहती हैं कमसे कम हर्च वाली भी चीज़े होती है जो हमारे nutrition को care कर सकती है और इसलिए हमारे आहार में SANTULALAN ये भी स्वाथ के लिए उत्राई जरूरी है और फिर exercise हमने पहलोगानी वाली exercise करे और ना करे अलग बाहते हैं लेकिन fitness के लिए exercise करना चाहिए जैसे daily toothbrush करते है न वैसे ही no compromise exercise करने चाहिए मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखे हैं वो छट पे चले जाते हैं किताब लेकर चलते हैं और पढ़ते रहते हैं दोनों काम कर लेते हैं कुछ गलत नहीं है वो पढ़ता भी है और अपना धूप के अंदर चल भी लेता है exercise भी हो जाती है कोई न कोई ऐसा रास्ता निकालना चाहिए जिसमें आपकी physical activity होती रहते हैं पांच मिनिट दस मिनिट dedicated physical activity करने ही चाहिए ज्यादा कर सकते हैं अच्छी बात हैं अगर इन चीजों को सहज रूप से आप लाएंगे एक्जाम के तनाव के बीच सब कुछ इधर करेंगे वो नहीं करेंगे तो नहीं चलेगा संतुलित करिए आपको बहुत फाइदा होगा धन्यवाद